नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पे जिसका नाम है HP Aspirants Zone। तो सबसे पहले मेरे दोस्त आज के पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। इन सभी पीडीएफ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पे जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं और आज की प्रैक्टिस आप शुरू कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने मेन मुद्दे की तरफ, typing related tips to avoid disqualification. देखिए, जितने भी मुझे रिस्पॉन्सेज मिले हैं, मैंने देखा है जितने भी मेरे दोस्त या जितने भी कैंडिडेट्स आपके टाइपिंग टेस्ट के लिए गए हैं, वो एक कॉमन मिस्टेक कर रहे हैं जिसके बारे में आपको मैं बताना चाहूँगा। और मेरे भाई लोग जिनकी स्पीड 30 से 35 फाइव वर्ड पर मिनट है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अच्छा, मैं सबसे पहले बात करूंगा कि जब भी आप एग्ज़ाम सेंटर पे जाते हैं, जैसे मान लीजिए कि आपका एग्ज़ाम 11 बजे है मॉर्निंग के टाइम में, तो कोशिश करिए आप वहां पे एक घंटा पहले ही पहुंच जाए। देखिए क्या होता है कि आपको पहले एक हॉल में बिठा दिया जाता है और आपके 30-30 के बैचेस बनाए जाते हैं। फिर उसके बाद आपको जो कंप्यूटर लैब होती कंप्यूटर लैब है उसमें भेजा जाता है। अच्छा, आप ये एक इम्पॉर्टेंट बात कि आपसे जो आपका जो रोल नंबर होगा वो पहले ही ले लिया जाता है और आपका जो ORA होगा, ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन, वो भी आपसे पहले ही ले लिया जाता है जब आप कंप्यूटर लैब में एंटर कर रहे होते हैं। तो कोशिश करिए कि आपका जो रोल नंबर है वो आपको याद हो, क्योंकि टाइपिंग करने से पहले आपको स्क्रीन में आपका डेट ऑफ बर्थ और जो आपका रोल नंबर है वो पहले फीड करना होता है, उसी के बाद अपनी टाइपिंग टेस्ट आप शुरू कर सकते हैं। अच्छा, तो चलिए बढ़ते हैं अपने मेन मुद्दे की तरफ, जो मेरा है कि भाई आ, आ, मेरे आ, साथी जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दे दिया वो एक कॉमन मिस्टेक कर रहे हैं, उसको अवॉइड करने के लिए आपको क्या करना चाहिए। और मैं आपको बताऊंगा कि भाई आ, किस तरीके के जो टाइपिंग टेस्ट पेपर देखे गए हैं जिससे क्या हो सकता है, जिससे जो कैंडिडेट्स वो मैक्सिमम मिस्टेक कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, एक मेरे दोस्त का टाइपिंग टेस्ट पेपर है, उसने किस तरीके से आ, ये चीज़ अवॉइड करने के लिए क्या उसने किया है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, सीधे ले चलता हूँ उस टाइपिंग टेस्ट पेपर की तरफ। तो जैसा कि आपको आपके स्क्रीन में दिख रहा होगा कि ये एक टाइपिंग टेस्ट पेपर है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ मेरे भाई लोग, आपने सुना होगा कि मैक्सिमम कैंडिडेट्स जिनकी typing speed फोर्टी वर्ड पर मिनट या फोर्टी पर मिनट वर्ड पर मिनट से ज़्यादा भी है, वो भी एक कॉमन मिस्टेक कर रहे हैं और वो कॉमन मिस्टेक है लाइन लाइन को स्किप करने की मिस्टेक। अच्छा, लाइन स्किप को अवॉइड करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, दो कलर के मार्कर, दो कलर के हाईलाइटर, सॉरी, आपको क्या करना है कि हाईलाइटर पेन ले जाने हैं। जैसे इस मेरे दोस्त ने यहाँ पे क्या किया है, ग्रीन कलर का और येलो कलर का जो हाईलाइटर है वो ले गया है, ताकि जो लाइन स्किप करने के जो चांसेस है वो कम से कम रह सके। और क्या करना है, लेफ्ट साइड आप नंबरिंग कर सकते हैं। और ये जो मेरे दोस्त ने किया है कि भाई जो बड़ी बड़ी स्पेलिंग्स है उसको उसने क्या किया है, उसको अंडरलाइन किया है ताकि जो लाइन को स्किप करने के चांसेस है वो सबसे कम हो सके। अच्छा, लाइन स्किप करने के चांसेस सबसे ज़्यादा कहाँ बनते हैं? देखो मैं आपको आप स्क्रीन पे देखिए कि मैं आपको एक लाइन दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे लिखा है इन पॉलिटिक्स वी विल, और देखिए इसी के साथ देखिए नीचे यहाँ पे लिखा है इन पॉलिटिक्स वी विल. तो मेजॉरिटी के केस में क्या हुआ, जब भी ये वाला जो शिफ्ट हुआ आ, हुआ तो इन पॉलिटिक्स वी विल यहाँ पे जैसे ही उसने टाइप किया होगा तो वो क्या, उसने क्या किया, वो डायरेक्टली यहाँ से स्टार्ट कर गया इन पॉलिटिक्स वी विल. तो क्या हुआ, कम से कम 8200 स्ट्रोक्स का यहाँ पे उसने क्या किया, 8200 स्ट्रोक्स यहाँ पे स्किप कर दिए। तो इसका सीधा मतलब होता है 80 से 100 स्ट्रोक्स का मतलब होगा 20 वर्ड यहाँ पे एरर के रूप में देखे जाएंगे। तो जितने भी मेरे भाई लोग हैं जिनकी स्पीड 33 या 34, 35 बन रही होगी, तो उनके जो क्वालिफाई करने के चांसेस है वो यहाँ पे बहुत कम हो जाते हैं। तो ये सबसे जो कॉमन मिस्टेक जो मेरे भाई लोग कर रहे हैं, आप जिन्होंने ये वीडियो देखी है तो मैं चाहता हूँ कि आप ये मिस्टेक ना करें। जो मैंने कहा है, जिस तरह मैंने कहा है, आप उस तरीके से अपनी स्ट्रेटेजी बनाइए ताकि आप ऐसी मिस्टेक ना कर सके। अच्छा, तो मैं आने वाले जितने भी आ, मेरे दोस्त हैं उनके टाइपिंग टेस्ट जिनके होने वाले हैं उनके लिए मैं ऑल द बेस्ट कहूँगा और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।